Hello friends, welcome to my YouTube channel. My name is Sofia Goyal और आज के वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं react query के बारे में। तो चलिए फटाफट से वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो गाइज आप देख सकते हो कि मैंने ये एक प्रोजेक्ट बना रखा है जिसका नाम मैंने रखा है react query and use reducer. इसका नाम ऐसे इसलिए रखा हुआ है क्योंकि इसके बाद नेक्स्ट वीडियो हम यूज रिड्यूसर हुक के ऊपर बनाएंगे और इसी प्रोजेक्ट को मैं as a base point use करूंगी फॉर अनदर प्रोजेक्ट। तो जिससे बेसिकली इससे हम एक E commerce application के दो पेजेस बनाएंगे, तो थोड़ा सा आपको कनेक्टिविटी समझ में आ जाएगी, चीज़ें कैसे यूज़ हो रही हैं वो भी समझ में आ जाएगा। ओके, ये जो प्रोजेक्ट है ये मैंने white app create white app बनाई हुई है, वाइट ऐप से बना रखा है। यहाँ पे आप देख सकते हो ये वाइट होता है, अ, इसकी हेल्प से हमने प्रोजेक्ट बनाया हुआ है। ठीक है, कमांड आप देख लो, यही कमांड आपको यूज़ करनी है, मैं आपको स्क्रीन में भी लिख के दे दूंगी। तो हमने बस यही कमांड यूज़ करी है, npm create vite at the rate latest project का नाम, टेम्पलेट, और टेम्पलेट हमने यहाँ पे यूज़ करी है रिएक्ट। ऑल राइट, तो प्रोजेक्ट तो ये मैंने बना ही लिया है, इसमें से मैंने फालतू की चीज़ें जो हमारे यूज़ की नहीं थी वो मोस्टली हटा दी हैं, सिर्फ काम की चीज़ें हैं इसमें जो हमें ज़रूरत पड़ेंगी। तो फिलहाल अभी सिर्फ यहाँ पे एक एम्प्टी प्रोजेक्ट चल रहा है, ये कुछ नहीं है इसमें। अब गाइज मैं थोड़ा सा ये डॉक्यूमेंटेशन के साथ आपको बताऊंगी इसके बारे में, जिससे आपको समझ में आए कि डॉक्यूमेंटेशन को भी कैसे रेफर करना है। तो आज हम बात कर रहे हैं ऑफकोर्स react query के बारे में। इसका नाम इन्होंने बेसिकली, अगर आप ये इनका डॉक्यूमेंटेशन देखोगे तो अब इसका नाम TanStack react query हो गया है वर्जन 5 से। बेसिकली इनको लगा टेन स्टैक वालों को कि हम अपना, हमें भी अपना नाम शो करना चाहिए दुनिया में, तो इन्होंने टेन स्टैक ऐड कर दिया है। ठीक है, अब मेन पॉइंट पहला देख लेते हैं, वो है हमारा इंस्टॉलेशन। इंस्टॉलेशन कैसे करना है, हम एनपीएम पे प्रोजेक्ट बना रहे हैं तो ये हमारी कमांड होगी npm install tanstack react query। Okay, इसको मैं इसमें चला देती हूँ। ठीक है, जब तक ये डिपेंडेंसी इंस्टॉल हो रही है, ओके इंस्टॉल तो हो ही गई। चलिए थोड़ा सा इसके बारे में बात कर लेते हैं कि क्या है react query, क्यों इसको यूज कर रहे हैं। तो बेसिकली react query आपकी अंडरस्टैंडिंग से और मेरी अंडरस्टैंडिंग से क्या है, एक लाइब्रेरी है जो हमारी एसिंक्रोनस एपीआई कॉल्स को हैंडल करने के लिए यूज हो रही है, हमारे लिए उसको ईजी बना रही है। लेकिन इनका कहना यह है कि इसको बोलते हैं सिर्फ एक, इसको हम कंसिडर कर रहे हैं एक data fetching library for web applications, जो कि मैंने अभी बोला। बट इनका कहना यह है कि सिर्फ ये डेटा फेचिंग लाइब्रेरी नहीं है, ये फेचिंग के अलावा caching, synchronization, updating server state, ऐसे भी बहुत सारे काम कर रही है। ओके, अब इसकी क्या जरूरत पड़ी या फिर हम इसे क्यों यूज करें, है ना। देखो, एक तो ये क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है, because आप क्या कर रहे हो, आप एक एक्सटर्नल लाइब्रेरी को अपने प्रोजेक्ट में इंक्लूड कर रहे हो, तो उससे पहले हमेशा क्वेश्चन पूछना है कि इसकी क्या जरूरत है, जरूरत है भी या नहीं। अदरवाइज आप सिर्फ और सिर्फ अपने बंडल साइज को इंक्रीज कर रहे हो। तो अगर आप मान लो जैसे और चीजें हैं आपके, मान लो आप रिडक्स टूल किट यूज कर रहे हो तो फिर आप आरटीके क्वेरी यूज कर सकते हो उस क्वेरी मैनेजमेंट के लिए। अगर आप ग्राफक्यूएल यूज कर रहे हो तो आप अपोलो क्लाइंट को यूज कर सकते हो। तो ऐसी काफी सारी चीजें हैं जो इसकी जगह यूज की जा सकती हैं अगर वो भी नहीं है तो फिर मैं सजेस्ट करूंगी कि आप react query यूज कर सकते हो। बट अगर आपको उतनी भी नेसेसिटी नहीं लगती है तो आप अपना नॉर्मल जो फेच असिंक अवेट से हम कॉलिंग करते हैं वो भी कर सकते हो, ठीक है। अब क्यों यूज करना है इसको वो बात कर लेते हैं। तो देखो, इनका कहना यह है कि जो ट्रेडिशनल हमारी स्टेट मैनेजमेंट लाइब्रेरी होती है वो क्लाइंट स्टेट को तो अच्छे से हैंडल करते हैं, लेकिन सर्वर स्टेट को अच्छे से हैंडल नहीं कर पाती। सर्वर स्टेट क्या होता है, जो भी आपका एपीआई फेच करके जो डेटा आया होता है जो क्लाइंट ने अभी तक यूज नहीं करा, वो उसको हम सर्वर स्टेट कहते हैं। इनका कहना यह है कि इसमें काफी सारी प्रॉब्लम आती है, इसके लिए हमें एसिंक्रोनस एपीआई कॉल की जरूरत पड़ती है, पोटेंशियली मतलब ये कभी भी आउट ऑफ डेट हो सकती है, ठीक है, शेयर्ड ओनरशिप हो सकती है, ऐसी काफी प्रॉब्लम है। इसके अलावा और भी ये प्रॉब्लम हाईलाइट करते हैं, जैसे कि हमारे पास क्या क्या चैलेंजेस आते हैं। सबसे पहला, हमने डेटा तो फेच कर लिया, पर क्या वो कहीं पे कैश हो रहा है, मतलब अगर आप सेम एपीआई कॉल बार बार कर रहे हो तो क्या डेटा कहीं पे कैश हो भी रहा है या फिर उसको बार बार कॉल करने जा रहा है वो, तो ये एक हमारे लिए परफॉर्मेंस का इशू है, ठीक है। इसके अलावा डी डुप्लीकेशन, मतलब कि अगर आपने एपीआई को सेम पैरामीटर के साथ एक किसी कंपोनेंट से कॉल करा है और अननोइंगली कोई दूसरा कंपोनेंट भी उसको कॉल कर रहा है सेम पैरामीटर से, तो डुप्लीकेट कॉलिंग हो गई, तो उसको भी ये प्रिवेंट करता है, ठीक है। नोज when the मतलब updated out of date data को ये कवर करता है, मतलब बैकग्राउंड में आउटडेटेड डेटा को भी अपडेट करता रहता है, अपडेट्स को जल्दी जल्दी रिफ्लेक्ट करता है, परफॉर्मेंस ऑप्टिमाइजेशन जैसे लेजी लोडिंग, पेजिनेशन इनमें हेल्प करता है, मेमोरी मैनेजमेंट, मेमोआइजेशन अगेन वही कैशिंग ही हो गई है ना। तो इन सारी चीज़ों में बेसिकली ये बहुत हेल्पफुल होती है। मैंने कुछ ब्लॉग्स भी पढ़े थे लोगों के जिन्होंने एक्चुअल में जब आ, अपने प्रोजेक्ट में नॉर्मल एपीआई कॉल्स को हटा के इसको यूज़ करा तो उनकी परफॉर्मेंस बहुत बेटर हो गई थी। तो यस, इसके लिए इसको यूज़ करते हैं, ठीक है। अब इसका हमारी ये इंस्टॉल तो हो ही चुकी है, तो चलिए अब इसको फटाफट से यूज़ करना शुरू करते हैं। अब यूज़ करने के लिए मैंने आपको बताया था कि हम एक sort of e commerce application जैसा करेंगे, पहले भी मैंने यूज़ करा हुआ है। तो इसके लिए हम ये हमारी फेक स्टोर एपीआई को यूज़ करने वाले हैं, ठीक है। डॉक्यूमेंटेशन में अगर आप देखोगे तो ऑल प्रोडक्ट्स यानी कि सारे प्रोडक्ट्स गेट करने के लिए ये एपीआई यूज़ होती है, तो इसी को हम कॉल करने वाले हैं। प्रोडक्ट्स गेट करेंगे और अपने पेज पे वो प्रोडक्ट जैसे ई कॉमर्स एप्लीकेशन पे आते हैं वैसे उनको डिस्प्ले करेंगे। आउटपुट इसका कुछ इस तरीके से हमको मिलेगा। तो चलिए अभी आउटपुट को यूज करते हैं, ठीक है। प्रोजेक्ट की तरफ चलते हैं। अब इसको कॉल करने के लिए मैं क्या करने वाली हूँ, यहाँ पे एक मैं हुक्स का फोल्डर बनाऊंगी और मैं एक हुक बनाने वाली हूँ, ठीक है। हुक क्यों बना रहे हैं, एक हम कस्टम हुक बनाएंगे। क्यों? क्योंकि हमारा सिंगल रिस्पॉन्सिबिलिटी प्रिंसिपल है, वही हुक है जो हमारी यूज होगी एपीआई, इस एपीआई को कॉल करने के लिए। आपको कस्टम हुक बनाना नहीं आता है तो मैंने कस्टम हुक्स के लिए एक वीडियो बनाया हुआ है, आप आई बटन पे क्लिक करना आपको मिल जाएगा, आप जाके देख सकते हो। हुक का नाम रखेंगे use products dot J S X, ठीक है ना। और इसको कैसे बनाएंगे, const use products is equal to ये हुक हो गया, और जो हुक होती है वो हमारी कुछ ना कुछ रिटर्न भी करती है। ये हमारा बेसिक स्ट्रक्चर होता है, ठीक है।
अब हमने कॉन्स्ट फेच प्रोडक्ट्स, ठीक है, ये एक फंक्शन बनाते हैं। अब देखो फेच प्रोडक्ट्स में हमें क्या करना है, इस एपीआई को हमें कॉल करना है। तो कैसे करेंगे, const products is equal to, ये मैंने फेच के साथ, ओके मैंने फेच के साथ कॉपी नहीं करा था, तो इसको हम इस तरीके से फेच करके कॉल कर लेंगे, टी एच फेच, और ये हम असिंक अवेट वाला फंक्शन बनाएंगे, तो यहाँ पे मैं असिंक लिख लेती हूँ, यहाँ पे हम इसका अवेट करेंगे। ओके, अब कॉन्स्ट डेटा मान लीजिए is equal to ये अवेट प्रोडक्ट्स और जेसन आ गया, और यहाँ पे हमने रिटर्न डेटा कर दिया, ठीक है। तो ये तो हमारा फंक्शन बन गया जो कि इन प्रोडक्ट्स को फेच करके लेके आएगा। ओके, अब इसको यूज कैसे करते हैं, यूज क्वेरीज। एक तो हाँ, गेट करने के लिए जो हुक यूज होती है वो होती है usequery. तो एक बार usequery के बारे में देख लेते हैं क्विक स्टार्ट में। देखो क्वेरीज, तो क्वेरीज के लिए हम क्या यूज करते हैं, इस usequery को यूज करेंगे, ठीक है। usequery को कैसे यूज करते हैं हम, यहाँ पे देखो हम इसको रिजल्ट में इसके डेटा को भी फेच कर सकते हैं, जिसमें हम usequery में एक क्वेरी की पास करेंगे, ठीक है, और दूसरा क्वेरी फंक्शन पास करेंगे। ऑलराइट, अब देखो रिजल्ट में, इस रिजल्ट ऑब्जेक्ट में क्या क्या स्टेट्स हमको मिलती है, is pending, is error, is success और एरर की स्टेट भी मिलती है, ठीक है। या फिर beyond those primary states more information is also available, जैसे एरर हो गया, डेटा क्या फेच किया इसने, is fetching is true और नॉट, ठीक है, इस तरीके से मिलता है। तो क्या करना है हमें, इंपोर्ट कर लेते हैं पहले usequery को, ठीक है, tanstack react query से। अब यहाँ पे हमको कैसे करना है, कॉन्स्ट, इसमें हमारे रिजल्ट आएंगे usequery, ठीक है, और इसमें हमारे क्या क्या पैरामीटर्स थे, क्वेरी की, क्वेरी की का नाम हम यहाँ पे दे सकते हैं प्रोडक्ट्स। ये देखो क्वेरी की होती है बेसिकली डेटा जो होता है उसको कैश करने के लिए, यानी कि इस की से हमारा डेटा स्टोर होगा तो फ्यूचर में कहीं से रेफरेंस करना होगा तो इस की को यूज करके इंटरनली react query उसको यूज करेगा, ठीक है। और दूसरा पैरामीटर है हमारा क्वेरी फंक्शन जो कि है फेच प्रोडक्ट्स। ओके, ऐसे ही कॉल होना है ना, फेच चेक कर लेते हैं एक बार। तो क्वेरी फंक्शन हमारा ये हो गया, क्वेरी की हमारी हो गई। ओके, तो ये हमने सही से कॉल कर लिया। अब हमें यहाँ से क्या क्या स्टेट्स चाहिए, हमको चाहिए data, okay, is pending, sorry is pending, is error और एरर, फाइन। तो यहाँ से हमको जो जो चीजें मिलेंगी वो हम रिटर्न भी कर देते हैं। तो data, is pending, is error और एरर, ये सब हमने इस हुक से रिटर्न कर दिया। और इसको हम क्या करेंगे, एक्सपोर्ट डिफॉल्ट यूज प्रोडक्ट्स। तो ये तो हो गया कि usequery को किस तरीके से यूज करना है, लेकिन इसके अलावा हमको इसका एक सेटअप और चाहिए छोटा सा, वो सेटअप है, देखो फिर से देखते हैं।
क्विक स्टार्ट में जाएंगे। अब देखो यहाँ पे क्या होगा कि हमको बेसिकली इस प्रोवाइडर में क्वेरी क्लाइंट को पास करना है, कहाँ, एप्लीकेशन के टॉप पे, जिससे कि वो उस क्वेरी क्लाइंट को इंजेक्ट कर सके पूरी की पूरी एप्लीकेशन के अंदर। तो मैं क्या करने वाली हूँ, मैं इस मेन डॉट जे एस एक्स में इसको ऐड करने वाली हूँ, ठीक है। तो इसके लिए क्या करेंगे, इंपोर्ट कर लेते हैं। आ, मैं ऐसे इंपोर्ट कर लेती हूँ, import from at the rate TanStack react query. क्या चाहिए हमको, query, not query options, query client और क्वेरी क्लाइंट प्रोवाइडर, ओके, ठीक है। अब क्या करेंगे, यहाँ पे, यहाँ पे करेंगे const query client is equal to new query client, okay. तो ये हमने बना लिया। अब बस हमको यहाँ पे क्या करना है, क्वेरी प्रोवाइडर लेना है, क्वेरी क्लाइंट प्रोवाइडर लेना है और client is equal to query client यहाँ पे पास कर देना है। आ, ये जो ऐप है इसको हमें यहाँ से हटा देना है, ये वो मेरे प्लगइन के चक्कर में हो गया, ओके। तो ये आ गया। अब बेसिकली क्वेरी क्लाइंट को हम, अब ये क्या है, देखो ये क्या है, ये प्रोवाइडर है। अगर आपने मेरा कॉन्टेक्स्ट एपीआई का वीडियो देखा है तो आपको समझ में आ रहा होगा, नहीं देखा है तो एक बार जाके वो भी देख लो और समझ लो। तो बेसिकली क्या है, इन्होंने हमको एक प्रोवाइडर दिया है जो कि पूरी एप्लीकेशन में इस क्लाइंट मतलब कि क्वेरी क्लाइंट को इंजेक्ट कर रहा है। अब ये क्वेरी क्लाइंट क्या होता है, देखो react query जो होती है ना वो सारे डेटा की फैचिंग और कैशिंग एक सिंगल क्लाइंट इंस्टेंस के थ्रू करती है, जो कि होता है हमारा ये क्वेरी क्लाइंट, ठीक है। तो एक इस इंस्टेंस के थ्रू ही, क्योंकि फैचिंग और कैशिंग भी हो रही है इसलिए उसको इजीली डेटा वो कैश कर लेता है, मल्टीपल प्लेसेस पे चेक कर लेता है, और इसी की वजह से क्या होता है, डी डुप्लीकेशन भी प्रिवेंट हो जाता है। तो ये हमारा मतलब इस, वैसे तो आप कॉन्फ़िगरेशन याद रखो, कोई इतना पूछने नहीं वाला, मैंने थोड़ा सा बता दिया है बस। तो बस हमारा ये काम हो गया। अब बस हमें क्या करना है, इस यूज प्रोडक्ट्स को अपनी एप्लीकेशन में कॉल करना है और उसके उसके बाद प्रोडक्ट्स को डिस्प्ले करना है, ठीक है। हमारा सेटअप सारा रेडी है। तो सबसे पहले कॉल कर लेते हैं import use products from hooks और यूज प्रोडक्ट्स, ठीक है। एक चीज और मैं आपको बताना भूल गई कि जो मैंने आपको बेनिफिट्स बताए थे, कैशिंग, डुप्लीकेशन, ये वो सारे, उसके अलावा अगर आप इस तरीके की एपीआई, इस तरीके की लाइब्रेरीज आप यूज करते हो तो फायदा ये भी होता है कि हमारा जो कोड राइटिंग है वो थोड़ी सी ईजी हो जाती है कंपैरेटिवली। क्यों? क्योंकि देखो अगर ये नॉर्मल हम असिंक अवेट से कॉल करते हैं एपीआई को तो हमें अलग अलग स्टेट्स बनानी पड़ती हैं, पेंडिंग के लिए अलग, एरर के लिए अलग, फिर हमें उनको स्टेट्स को अपडेट करना पड़ता, अलग अलग यूज इफेक्ट्स डालने पड़ते, तो वो सारा काम भी इसने काफी ज्यादा ईजी कर दिया है, ठीक है। अब यूज प्रोडक्ट से हमें क्या क्या मिल रहा है वो भी देख लेते हैं। तो इस पेंडिंग, ठीक है, इस पेंडिंग मिल रहा है, डेटा मिल रहा है, एरर एक काम करती हूँ, पहले मैं हुक का कॉल कर देती हूँ तो इंटेलिजेंस के लिए ईजी हो जाएगा। एरर मिल रहा है, हाँ अब आने लग गया ना, इज एरर मिल रहा है, ठीक है। अब हम क्या करते हैं, स्टेट्स के बेसिस पे वो करते हैं, रिटर्न करते हैं। तो इस पेंडिंग है तो हम क्या करेंगे, रिटर्न, ठीक है, ये कर देते हैं एच वन लोडिंग, ठीक है। अगर एरर है तो हम क्या रिटर्न करेंगे, एरर मैसेज को डिस्प्ले करेंगे। एच वन नहीं, इसको चलो ठीक है एच वन ही छोड़ देते हैं फिलहाल। अगर इन दोनों में से कुछ भी नहीं है तब हम यहाँ पे अपने डेटा को डिस्प्ले करने वाले हैं। तो यहाँ पे हम क्या करेंगे, डेटा डॉट मैप, ठीक है, डेटा में क्या आ रहा है, प्रोडक्ट आ रहा है, ठीक है। प्रोडक्ट के लिए मैं यहाँ पे फिर से एक डिव बना लेती हूँ क्योंकि मैं एक डिव में ही सारे प्रोडक्ट को रैप करना चाहती हूँ, है ना। तो ये हमारा एक तरीके से यहाँ पे क्या होगा, देखो ये मांगेगा कि ये बोलेगा की दो, तो की क्या देंगे। अब देखो इसी के लिए मैंने यहाँ पे रिस्पॉन्स रखा हुआ था, तो हमारे पास आईडी आ रही है रिस्पॉन्स पे, तो हम आईडी दे सकते हैं। तो क्या आ जाएगा, प्रोडक्ट डॉट आईडी, ओके। इसके अलावा हमें क्या चाहिए, image source is equal to product, product dot क्या मिल रहा है इमेज के लिए हमको, इमेज ही मिल रही है, ठीक है। तो प्रोडक्ट डॉट इमेज और ऑल्ट के लिए क्या दे सकते हैं हम, टाइटल दे देते हैं, तो ये यूज कर लेते हैं प्रोडक्ट डॉट टाइटल, ओके। उसके अलावा हमें क्या चाहिए, नेम चाहिए, product dot title, H one नहीं, इसको एच थ्री रखते हैं, थोड़ा छोटा ही चाहिए हमको। उसके अलावा क्या चाहिए, प्राइस दे देते हैं। ये इंटेलिजेंस ने इतना परेशान करा है ना इसमें, पता नहीं क्यों। तो यहाँ पे क्या आ जाएगा, प्रोडक्ट डॉट प्राइस ही है ना, देख लेते हैं, ये प्राइस है, right, product dot price, okay. तो ये अब हमारा जो डेटा है ये रिफ्लेक्ट होना चाहिए या डिस्प्ले होना चाहिए यहाँ पे। अब हम क्या करते हैं, इस प्रोडक्ट को रन कर लेते हैं npm run dev से। रन हो रहा है ये हमारा यहाँ पे। अब देखो, ओके लोडिंग तो आया, डेटा नहीं आया। डेटा क्यों नहीं आया? ओके uh, हाँ, यहाँ पे हम ना कुछ भी रिटर्न नहीं कर रहे हैं इसलिए डेटा नहीं आया। Okay, so we have to place this in a return. इसको थोड़ा सा सही कर देते हैं। All right, let's see now. Okay great, तो हमारा बेसिकली डेटा आने लग गया। देखो डेटा तो आ ही रहा है, तो ये इमेज आ रही है, ये हमारा टाइटल आ रहा है, ये इसकी प्राइस आ रही है, यही चाहिए था ना हमको, तो डेटा तो आ रहा है। अब इसको थोड़ी सी आपको बस सीएसएस ऐड करके इसको फिक्स करना है, तो वो मैं आपके लिए कर देती हूँ। ऑलराइट गाइस, सो बेसिकली मैंने यहाँ पे इसकी थोड़ी सीएसएस फिक्स कर दी है। यहाँ पे मैंने ऐप डॉट सी एस एस में कुछ कोड ऐड कर दिया है और कुछ क्लासेस भी ऐड कर दी हैं, ठीक है। ये कोड आप, आप खुद चाहो तो खुद भी ट्राई कर सकते हो सीएसएस वगैरह ऐड करके फिक्स करना।
आ, बाकी अगर आपको नहीं समझ में आ रहा तो गिटहब पे मैं आपको दे दूंगी इसका लिंक, आप वहां से जाके रेफर कर सकते हो और ये सी एस एस को यूज कर सकते हो। इसके अलावा गाइज इसमें एक चीज और होती है, वो होती है useMutation hook. तो मैं एक बार आपको वो दिखा देती हूँ यहाँ पे। तो अगर आप देखोगे तो क्विक स्टार्ट में आप फिर से जाएंगे तो म्यूटेशंस। तो बेसिकली क्या होता है कि एक इसमें useQuery के अलावा useMutation hook भी होती है। इसका काम क्या होता है, इसका काम होता है कि आ, कोई भी डेटा है उसमें आपको कुछ क्रिएट करना है, अपडेट करना है, डिलीट करना है, उसके लिए अगर आपको कोई एपीआई कॉल यूज करनी है तो वो हम useMutation की करते हैं। क्वेरी से हम क्या कर रहे थे, गेट कर रहे थे, म्यूटेशन से हम क्या करेंगे, चीजों को अपडेट कर सकते हैं। तो अभी मेरे पास कोई प्रॉपर एपीआई कॉल तो है नहीं कुछ भी डेटा अपडेट करने के लिए, लेकिन ये फेक स्टोर एपीआई में हमको क्या होता है कि एक एपीआई कॉल मिलती है, जैसे ये है ऐड न्यू प्रोडक्ट, इसके लिए एपीआई मिलेगी और इसमें हमें ऐसा एक आउटपुट भी मिल जाएगा अगर हमको चाहिए तो। तो ये क्या होता है कि ये बस एक शो करने के लिए कि हाँ हम डेटा अपडेट कर रहे हैं, लेकिन इनके डेटाबेस में कुछ भी स्टोर नहीं हो रहा है, ठीक है। लेकिन हम इसकी हेल्प से चेक कर सकते हैं कि useMutation को यूज कैसे करना है। तो मैं क्या करती हूँ, यहीं इसी पेज पे ऊपर बस एक छोटा सा ऐड प्रोडक्ट का बटन बना देती हूँ, उसमें हम useMutation कॉल करने का ट्राई करते हैं। ओके, तो यहाँ पे क्या करेंगे, इस प्रोडक्ट्स के नीचे आ, ओके चलो मैं यहीं पे बिल्कुल ही ऊपर ही बना देती हूँ, ठीक है। तो इसको हमने फ्रेगमेंट में डाल दिया और यहाँ पे हम करेंगे button class name, class name की ज़रूरत नहीं है अभी, ठीक है। इस बटन में हम डाल देंगे ऐड प्रोडक्ट, ठीक है। यहाँ पे देखिए ये ऐड प्रोडक्ट का बटन आ गया जो थोड़ा दिख सा भी कम रहा है। ओके, इसके ऑन क्लिक में हम useMutation करने का ट्राई करते हैं थोड़ा सा, ठीक है। तो अब useMutation को कैसे कॉल करते हैं, सबसे पहले तो हम एक म्यूटेशन का फंक्शन बना लेते हैं। तो कैसे बनाएंगे, ये मैं फिलहाल कॉपी ही कर ले रही हूँ क्योंकि ऑलरेडी काफ़ी टाइम हो गया है वीडियो में, ठीक है। और useMutation को हम इंपोर्ट कर लेते हैं, import useMutation from TanStack react query. Okay, mutation function है, हम टू डू कुछ भी ऐड नहीं कर रहे। रिटर्न ये क्या करेगा, यहाँ पे देखो हम इसको यूज करेंगे। ओके, तो ऑल राइट, ठीक है। तो ये हमारा बेसिकली म्यूटेशन का फंक्शन बन गया है। अब हमको इसको क्या करना है, कॉल करना है। अब देखो ये फंक्शन इन्होंने कॉल कर दिया। अब इसको, अब यहाँ पे क्या होगा, देखो म्यूटेशन पेंडिंग होगी तो इन्होंने कहा है एडिंग टू डू। अब यहाँ पे हमारी ऑब्वियसली इसमें हम क्या कर सकते हैं, इफ हम यहीं पे बना सकते हैं म्यूटेशन डॉट पेंडिंग, तो फिर हम फिर से एक रिटर्न लगा देते हैं। हालांकि ये रिटर्न यहाँ पे लगाना तो नहीं चाहिए क्योंकि ये क्या होगा कि अगर हम ये रिटर्न लगाएंगे तो जो हमारे प्रोडक्ट्स डिस्प्ले हो रहे थे वो सारे चले जाएंगे, है ना। तो ओके, एक काम करते हैं, यहाँ कर देते हैं इसको, है ना। यहाँ पे क्या करेंगे, म्यूटेशन डॉट पेंडिंग हुआ, इस पेंडिंग हुआ, तो फिर हम क्या करेंगे, इसको पी टैग दिखा देते हैं एडिंग प्रोडक्ट। ओके, अगर ऐसा नहीं है तो फिर हम दूसरी स्टेट्स चेक करेंगे। ओके, तो दूसरी स्टेट से कैसे चेक कर रहा है, मान लो फिर ये आ गया, अब इसने अगली स्टेट क्या चेक करी, इस एरर की स्टेट चेक करी। ओके, तो यहाँ पे हम जाएंगे, इसने फ्रेगमेंट में रैप करा हुआ है क्योंकि और भी चीज़ें हैंडल करनी है अंदर, ठीक है। अब यहाँ पे कर लेंगे म्यूटेशन डॉट इज एरर, तो यहाँ पे क्या आ जाएगा, एरर मैसेज आ जाएगा, ठीक है। अगर ये सक्सेसफुल हुआ, म्यूटेशन डॉट सक्सेस की क्या स्टेट थी एक बार देख लेते हैं, म्यूटेशन डॉट इज सक्सेस है, ठीक है, इस सक्सेस हुआ तो फिर हम क्या करेंगे, यहाँ पे फिर से करेंगे पी टैग में प्रोडक्ट एडेड, ठीक है। इसको हम क्वेश्चन मार्क नहीं कर रहे, इसको हम एंड एंड कर देते हैं, मतलब अगर ये हुआ तो ये ऐसा आएगा। ओके, ये एरर, ओके, यहाँ पे हमको ये अलग अलग इसमें डालना है, तो ये हो गया और ये हो गया, ऑलराइट। और अगर इनमें से कुछ भी नहीं है तो फिर हम इस बटन को यहाँ डाल देते हैं, बटन, और यहाँ पे क्या आ जाएगा, on click is equal to यहाँ पे कर देंगे म्यूटेशन डॉट म्यूटेट। ओके, ऐसे ही किया हुआ है ना, देख लेते हैं, मैंने भी एक्चुअली यूज़ नहीं करा है कभी, मैं फर्स्ट टाइम ही कर रही हूँ यहाँ आपके सामने बैठ के। ओके, इसने यहाँ पे क्या करा है, डेटा पास करा है, क्योंकि इसके टू डू में हम एक न्यू टू डू पास हुआ था, हमने कोई प्रोडक्ट डेटा पास नहीं करा है, कोई आर्ग्यूमेंट नहीं है इस फंक्शन के अंदर, तो हम डायरेक्टली बस इस फंक्शन को डायरेक्टली बस इसको कॉल कर देंगे। ओके, लेट्स सी क्या होता है। तो यहाँ आ गए। अभी देखो हमने क्या करा है, जब हमारा एंडिंग आ गई तो एक कंसोल भी डाला हुआ है, क्या हो गया, कंसोल डॉट लॉग जेसन करा हुआ है हमने। तो देखते हैं सक्सेसफुली अब ऐड हो रहा है कि नहीं हो रहा है, ठीक है। क्लियर कर लेते हैं यहाँ पे कंसोल को, मैं बॉटम पे ले आती हूँ इसे, आपको और बेटर दिखेगा। थोड़ा सा जूम भी कर लेते हैं। ऑल राइट, तो यहाँ देखिए ऐड प्रोडक्ट किया तो यस ये आईडी आ गई, ठीक है, और हमारा प्रोडक्ट एडेड भी आ गया। थोड़ा सा हमने ये गलती करी कि इस चीज़ को ना हमें सक्सेस वाले को इसके नीचे करना चाहिए था, तो थोड़ा सा रियलिस्टिक सा लगता है ना। फिर से ट्राई करते हैं, यहाँ गए देखो ऐड प्रोडक्ट, प्रोडक्ट एडेड, और ये जो प्रोडक्ट है ये हमारा ऐड भी हो रहा है। तो इस तरीके से आपको बेसिकली ये useMutation का यूज करना है। आप देखो कितना सिंपल है, मैंने फर्स्ट टाइम आपके सामने बैठ के करा है और डॉक्यूमेंटेशन देख के कितना फटाफट फटाफट से हो गया। आप भी कर सकते हो, इतनी कोई टफ चीज़ नहीं है। ओके गाइस, चलिए तो बस यही था आज के वीडियो के बारे में। जो दो मेन चीज़ें थी usequery usemutation, वो मैंने आपको बता दिया। ये एक आप अब आप देखो देखोगे एक तरीके से तो ये आपकी E Commerce Application बन गई है। बटन में हटा दूंगी ऐड प्रोडक्ट का। इसमें अब हम क्या करेंगे, अगले वीडियो में यूज रिड्यूसर हुक का यूज करके इसमें ऐड टू कार्ट का बटन डालेंगे और फिर मैं आपको कार्ट का पेज भी दिखाऊंगी कि वहां पे कैसे प्रोडक्ट्स आ रहे हैं, कैसे आप ऐड कर रहे हो, कैसे आप कार्ट से रिमूव करोगे। तो फॉर that please channel को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ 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 लाइक कीजिए, जिससे और लोगों को भी पता चल सके कि वीडियो सही में अच्छी है। ओके, तो चलिए फिर नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं। Bye bye.